नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh. मैं हूं अपर्णा मौजम। मध्य प्रदेश में mohan yadav ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली तो Jagdish Devda और राजेंद्र शुक्ला ने डेप्यूटी सीएम पद की। अब सवाल आता है कैबिनेट गठन का। अब तक कैबिनेट गठन को लेकर कोई सुगबुगाहट नहीं है, लेकिन चर्चा तो चल ही रही होगी। बीजेपी हर बार चौंका देने वाले फैसले लेती है। क्या कैबिनेट गठन में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है? वैसे भी कैबिनेट के लिए मंत्रियों के चयन में क्षेत्रीय संतुलन बहुत जरूरी होगा, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर कैबिनेट के चेहरों के लिए कितना और कब तक इंतजार करना पड़ेगा।
मैं डॉक्टर mohan yadav ईश्वर की शपथ लेता हूं।
सरकार बन गई है, शपथ ग्रहण भी हो चुका है, अब इंतजार कैबिनेट का है। नई सरकार का स्वरूप कैसा होगा और मुख्यमंत्री के रूप में mohan yadav अपनी कैबिनेट में किन-किन सहयोगियों को शामिल करते हैं, फिलहाल इसका इंतजार है। नए चेहरे हैं, बड़े नेता हैं, ऐसे में मंत्री पद के लिए दावेदार कई हैं। पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने जिस तरह मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में नए चेहरों को सरकार की कमान सौंपी है और सबको चौंकाया है, उसी तरह मंत्रिमंडल में भी कई नए चौंकाने वाले नाम शामिल हो सकते हैं। मंत्रिमंडल में संघ के करीबी नेताओं के अलावा जातिगत और क्षेत्रीय समीकरणों का ख्याल रखने के साथ कुछ महिला विधायकों को भी जगह मिल सकती है। सवाल उन, उन नेताओं का भी है जिनका नाम मुख्यमंत्री पद की दौड़ में शामिल था। वो नेता जो केंद्र की राजनीति में सक्रिय थे, उन नेताओं को क्या जिम्मेदारी मिलेगी? क्या उन नेताओं को कैबिनेट में जगह दी जाएगी? अगर मिलेगी तो कौन सा मंत्रालय मिलेगा? भले ही कैबिनेट पर सस्पेंस बरकरार हो, लेकिन CM mohan yadav एक्शन में आ गए हैं। कैबिनेट गठन से पहले सीएम ने ताबड़तोड़ फैसले लिए हैं। आप भी सुनिए।
हटाए जाएंगे क्या मस्जिदों से लाइट लाउडस्पीकर हटाए जाएंगे क्या?
मैंने सभी धार्मिक स्थल की बात कही है।
मंदिर भी मस्जिद सब।
हमने कहा कि धार्मिक स्थल पे अगर कोई इस सीमा का उल्लंघन करेगा तो उसके लिए कार्रवाई करेंगे। फूड सेफ्टी नियम लागू होने के बाद खुले में मांस या अंडे की दुकान चलाना, ये सरकार, भारत सरकार ने भी इसमें दिशा निर्देश जारी किए हुए हैं। इस चीज को कड़ाई से लागू करने के लिए हमने कैबिनेट में इसके संबंध में तैयारी करने के लिए कहा है। और क्योंकि इस दिशा में योग्य प्रकार से जन जागरण भी हो जाए, और जिनको ये बिजनेस करना उनको उसके दायरे भी बता दिए जाए कैसे करना है, क्या करना है, उनको भी इन सारी बातों के अवेयरनेस के साथ। लेकिन शासन के स्तर पर हमने निर्णय किया है कि ये चीज़ों को लेकर के जनता की सुरक्षा भी जरूरी है और जिनको जिनका व्यवसाय करना है या जिनको इसको खाद्य पदार्थ के उपयोग में लेना है तो वो उनकी जान भी जोखिम में नहीं डालें।
पूरी तरह एक्शन मोड में नजर आए हैं मुख्यमंत्री। यहां पर पहला बड़ा फैसला जो लिया गया, क्या-क्या योजनाएं हैं आगे, उन तमाम चीजों को आपने खुद सुना है। यहां पर दो खास मेहमान जुड़ चुके हैं मेरे साथ, बीजेपी के प्रवक्ता हैं बृजगोपाल लोया जी और साथ ही वरिष्ठ पत्रकार हैं सरमन नगेले जी। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है। लोया जी, पहले तो बधाई और शुभकामनाएं। आज सरकार का शपथ ग्रहण समारोह पूरा हो गया है, फैसला भी सामने आ गया है सर, लेकिन ये बता दीजिए, mohan yadav ने मुख्यमंत्री बनते ही बाबा के दरबार में हाजिरी लगा दी, वहां से भागे भागे मंत्रालय पहुंच गए, फैसला भी ले लिया। सर, कैबिनेट का इंतजार और कितना करना होगा?
नहीं, कैबिनेट का भी कोई ज्यादा इंतजार नहीं करना है। एक दो तीन दिन के अंदर अंदर मध्य प्रदेश की कैबिनेट आकार ले लेगी, कोई ज्यादा इंतजार की जरूरत नहीं है। और एक बात मैं और आपसे आग्रहपूर्वक कहूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जब फैसले लेना शुरू कर दिए हैं तो उप मुख्यमंत्री उनके साथ हैं, तो मुझे, मैं नहीं समझता हूं कि मध्य प्रदेश में कोई काम रुकने वाला है। हाँ, ये बिल्कुल सत्य है कि सामूहिक नेतृत्व की जो एक भावना होती है, हमारा मंत्रिमंडल जल्दी आकार लेगा और जो जो हमने चुनाव में वादे किए हैं, जिन आशा और अपेक्षा के साथ जनता ने हमें चुना है, उन आशाओं को पूरा करना, उन अपेक्षाओं को पूरा करना जो सरकार की जिम्मेवारी है वो करे।
सर, आप कह रहे हैं कि जल्दी इंतजार पूरा हो जाएगा तो मैं यकीन कर लेती हूं। इसकी वजह दर्शकों को बता देती हूं कि कुछ दिन पहले आप चर्चा में शामिल हुए, हम उस वक्त सीएम कौन होगा इस बात को लेकर सवाल पूछ रहे थे। मेरा यही सवाल था कि इतना इंतजार क्यों, और आपने कहा था कि बस जल्द ही सामने आ जाएगा और ऐसा हुआ भी। खैर, आप कह रहे हैं तो मान लेते हैं कि कैबिनेट भी जल्दी सामने होगी। सरमन नगेले जी, सर, कैबिनेट कैसी होगी, कितने मंत्री होंगे, ये तमाम सवाल भी तो हैं ही, लेकिन साथ ही कैबिनेट का खाका किस तरीके से बैलेंसिंग रखा जाए, ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती होगी।
देखिए अपर्णा जी, पहले तो सबसे पहले मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav को बहुत बधाई और शुभकामनाएं। और मेरा एक पत्रकार के नाते चिंता है कि जो 9 अक्टूबर से 9 दिसंबर तक जो मध्य प्रदेश में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के कारण विकास के काम और लोगों की लाइफ जो है ना वो रूटीन में नहीं आ पाई, तो आप जल्द से जल्द मंत्रिमंडल का जो आपके अन्य सदस्यों को शामिल करना है वो शामिल करें और निर्णय लेना और काम करना है। प्रचंड बहुमत से आप आए हैं तो प्रचंड बहुमत के साथ में आप उसी की स्पीड के साथ में आप काम भी करें। अब जहाँ तक, जहाँ तक आपने ये जो जेत, जातीय, क्षेत्रीय, सामाजिक, सोशल इंजीनियरिंग, इन सब के संदर्भ में जो आपने सवाल किया है, तो मेरा यहाँ ये मानना है कि अभी इसमें डॉक्टर mohan yadav के समक्ष बहुत बड़ी चुनौतियाँ हैं। पहली चुनौती तो ये है कि वो जो स्टालवाड़ी, जो हैवी वेट लीडर हैं, माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी, माननीय प्रहलाद पटेल और माननीय राकेश सिंह मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के पूर्व अध्यक्ष, और ऐसे और भी लोग हैं, और गोपाल भार्गव सबसे सीनियर विधायक हैं मध्य प्रदेश में, नौ बार के सीनियर विधायक हैं। तो आप इन लोगों के बीच में, सत्ता और संगठन के बीच में कैसे सामंजस्य बनाएंगे? एक। दूसरा, अभी आप देखिए, अभी जो दो, दो डिप्टी सीएम बने हैं उसमें एक अनुसूचित जाति से, एक ब्राह्मण समुदाय से हैं, लेकिन अभी इसमें महिलाओं का प्रतिनिधित्व कम है और आदिवासी का प्रतिनिधित्व कम है।
जी
मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि मैंने सदैव कहा है कि मध्य प्रदेश आदिवासी बाहुल राज्य है, आदिवासियों को यहाँ पर आ, समाज की मुख्यधारा में तो वो आ गए, लेकिन वो सत्ता की भागीदारी में भी वो ऊपर आए, इस पर काम करना चाहिए। माननीय मोदी जी ने अच्छा काम किया, मध्य प्रदेश में राज्यपाल बनाया।
ठीक है, स्पीड में एक्शन होना चाहिए। तमाम जो योजनाएं, विकास कार्य रुके हुए हैं उन पर अब काम होना चाहिए रफ्तार के साथ, ये नगेले साहब कह रहे हैं। हमारे साथ हमारे इनपुट एडिटर सुधीर दीक्षित जी जुड़ गए हैं और साथ ही रविंद्र तोमर जी हैं, पूर्व विधायक हैं कांग्रेस के, वो भी जुड़ गए हैं। रविंद्र जी, सवाल मेरा आपसे ये रहेगा कि चुनौती तो कांग्रेस के लिए भी होगी ना, एक मजबूत विपक्ष के तौर पर खड़े रहने की, किस तरह से आप देख रहे हैं कि कैबिनेट को गठन को लेकर जो कवायदें भी चल रही हैं?
कहना चाहता हूँ कि मैंने सदैव कहा है कि मध्य प्रदेश आदिवासी बाहुल राज्य, आदिवासियों को यहाँ पर समाज की मुख्य धारा में तो वो आ गए, लेकिन वो सत्ता की भागीदारी में भी।
पहले तो ये है कि ये ये जो मुख्यमंत्री जी आ, mohan yadav जी को जो है चुना, इसमें जो इतना समय लग गया, मुझे लगता है कि अगर ये कांग्रेस पार्टी के अंदर होता तो भारतीय जनता पार्टी बहुत चीख पुकार होती उसमें, ये हो गया वो हो गया। लेकिन ये अब कैबिनेट का गठन तो उनका अंदरूनी मामला है पार्टी का, कैसे करेंगे। मैं तो केवल एक बात कहना चाहता हूँ, मेरा तो केवल आपसे ये कहना है आपके चैनल के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के लिए कि आपके सरकार आपकी पहले भी थी और अभी भी आपकी सरकार, जनता ने मैंडेट दिया, आपको बधाई है। लेकिन सबसे बड़ी बात है मध्य प्रदेश जो बेरोजगारी के दंश से जूझ रहा है, बेरोजगारी चरम सीमा पे है और भ्रष्टाचारी भी एक चुनौती है। डॉक्टर mohan yadav जी मुख्यमंत्री बने, मध्य प्रदेश में क्या भ्रष्टाचारी पे रोक लगेगी, एक तो ये हमारा प्रश्न है। दूसरी बात ये है कि मैं चंबल संभाग से आता हूं, आशा थी लोगों को कि चंबल संभाग से कोई नेतृत्व मिलेगा मध्य प्रदेश को। चलिए डॉक्टर mohan yadav आ गए, अच्छी बात है, कोई ना कोई कमान संभालेगा। लेकिन हमारे चंबल संभाग में सिंध, क्वारी, चंबल और आसन कई नदियां हैं, हजारों एकड़ भूमि बेकार पड़ी है। हम पिछले सत्र में भी ये कहते रहे कि हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल कॉरिडोर औद्योगिक क्रांति आना चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर सीमा की सुरक्षा करते हुए भारत में कई नौजवानों ने अपनी शहादत दी है तो वो चंबल के लोगों ने दी है। और उसमें भी उनके जो भाई बेरोजगार हैं वो नौकरी के लिए दो ढाई हजार किलोमीटर दूर फैक्ट्रियों में नौकरियाँ करने जाते हैं, दिल्ली, बंबई, कोलकाता, सूरत, बड़ौदा, अंकलेश्वर, अहमदाबाद, तमाम शहरों में जाते हैं। तो क्या औद्योगिक क्रांति यहाँ आएगी? एक तो ये प्रश्न है, क्योंकि नौजवानों के सामने सबसे बड़ी चुनौती है बेरोजगारी, और बेरोजगारी के दंश से वो जो है किसान के साथ एक बड़ी समस्या है।
ठीक है जी।
किसान का ये सरकार बार बार ये कहती है कि हम किसान की आय को दोगुना करेंगे, लेकिन आज तक दोगुनों की बात तो छोड़ो, किसी घाटे का सौदा हो गई।
सर ठीक है सर, बहुत से सवाल हैं, बृजगोपाल जी से लेंगे सवाल आपके तमाम, लेकिन सुधीर जी पहला मैं आपके पास एक और चीज समझने के लिए आना चाहूंगी। यहाँ पर जो इंतजार हो रहा है, ये कहा जा रहा है कि 16 तारीख से पहले कैबिनेट का गठन हो जाएगा। क्या देख रहे हैं आप कि कितनी बड़ी ये कैबिनेट अभी फिलहाल शुरुआती दौर में होगी, किस तरह से एडजस्टमेंट किया जाएगा, क्योंकि सीनियरिटी को किस तरह से राइटली प्लेस किया जाए ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती रहेगी।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से नई सरकार बनी है, नए मुख्यमंत्री का जो ऐलान हुआ है वो आप सभी ने देखा होगा कि बहुत लंबे समय से ये स्पेकुलेशंस चल रहे थे कि किस तरीके से कौन सीएम बनेगा। नए नए चेहरे सामने आ रहे थे, कई बड़े चेहरों पे नाम चल रहा था, कई लोगों के नाम आ रहे थे, लेकिन जैसा कि बीजेपी का आप उसको स्टाइल कह सकते हैं कि ये जिस तरीके से बीजेपी ने बदलाव किया है और डॉक्टर mohan yadav को मुख्यमंत्री के तौर पर घोषित किया, तो निश्चित तौर पर इसके बाद जो उम्मीद है वो ऐसी की जा रही है कि शायद कैबिनेट में भी इस तरह के बदलाव की उम्मीद की जा रही है। लेकिन एक बात समझनी होगी कि कैबिनेट का जो स्वरूप है, उसका जो शक्ल है वो क्या होगी, ये बहुत बड़ी चुनौती होगी। तो वो अकेले मुख्यमंत्री mohan yadav या फिर दोनों डिप्टी सीएम मिलकर तय करेंगे, इसके बारे में थोड़ा सा विचार करने की जरूरत है, क्योंकि पूरा संगठन या फिर सारी चीजें मिलकर जो तय होगा वो उसके बाद ये शक्ल आएगी कि किस तरह का प्रतिनिधित्व देखा जाएगा। जैसे ही मुख्यमंत्री को यादव जी को सीएम बनाया गया तो ये मैसेज कहीं ना कहीं सवाल उठ रहा है, ये देने की कोशिश की जा रही है कि इसके बाद बिहार और उत्तर प्रदेश के चुनाव भी आएंगे, वहां पर ओबीसी जो वर्ग है या यादव जो कम्युनिटी है उसको साधने की कहने की कोशिश की गई है। लेकिन कैबिनेट में भी इसी तरह की हम बात कर सकते हैं। मध्य प्रदेश को अगर आप देखेंगे तो अलग अलग जो हिस्से हैं, अलग अलग हिस्सों का अपना स्वरूप है, अलग अलग हिस्सों की अपनी जरूरतें हैं। तो ऐसे में ये उम्मीद कर सकते हैं आप कि जो कैबिनेट की बनाई जाएगी नहीं या मंत्रिमंडल का गठन किया जाएगा तो सबको थोड़ा थोड़ा जो प्रतिनिधित्व है वो मिलने की उम्मीद हम कर सकते हैं इसमें। हालांकि नौ संभाग है तो संभाग के लिहाज से भी ये देखेंगे तो करीबन तैंतीस या तैंतीस मंत्री सीएम और डिप्टी सीएम समेत बनाए जा सकते हैं। तो ये भी इसमें समीकरण देखा जा सकता है कि कहीं हर संभाग से तीन मंत्री या ऐसा आ जाए।
तो एक बड़ा प्लेटर, उसमें थोड़ी थोड़ी डिश वो हर संभाग से हो सकती है। आपकी बात का निचोड़ मैं इस तरह से समझ रही हूँ। बृज गोपाल जी, मैं आऊँगी आपके पास एक सवाल ये लेकर जो नगेले साहब ने कहा कि देखिए काम रुके हुए हैं बहुत आचार संहिता के चलते, तो उन कामों को रफ्तार के लिए जल्द से जल्द मंत्रिमंडल का गठन होना चाहिए। दूसरा, जो हमारे यहाँ पर कांग्रेस के नेता हैं रविंद्र तोमर जी, उन्होंने कहा कि वादे तो बहुत करती रही है सरकार, किसानों को लेकर, तमाम दूसरे वर्गों को लेकर, लेकिन कथनी और करनी में अंतर रहा है। उस पर आपका जवाब।
देखिए माननीय रविंद्र तोमर जी, आपसे एक विनम्र आग्रह करना चाहूँगा कि जिस ग्वालियर चंबल की आप बात कर रहे हैं, ये ग्वालियर चंबल 2003 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के पहले दसियों के लिए जाना जाता था, जो आज चंबल कॉरिडोर के लिए जाना जा रहा है, जिसके में विकास की एक नई यात्रा की है। एक समय था कि ग्वालियर चंबल संभाग का नाम सुनकर व्यवसायी उद्योगपति डरते थे, वहाँ आने से लोग डरते थे, परंतु हमने भय मुक्त वातावरण बनाया है और जब वातावरण भय मुक्त होता है तो निश्चित ये बात सच है कि वहाँ का औद्योगिक और सामाजिक विकास होता है और वो दिखाई भी दे रहा है वहाँ पर। आपने वहाँ नेतृत्व की बात कही तो निश्चित देखिए वहाँ तो हैवी वेट नेतृत्व हमारे पास है, माननीय नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं।
ये अपमान है।
जो मैं कुछ नहीं घुमा रहा हूं, मैं आपको फिर से बता, मैं कुछ भी नहीं घुमा रहा हूँ रविंद्र जी, कुछ भी नहीं घुमाऊँगा।
आप
देखिए मैं आपको बता
मैं मैं निवेदन कर रहा हूँ, मेरी बात को सुनिए, मुझे आपत्ति है इस बात पे कि चंबल में कभी दस्यु और डाकू बदमाश नहीं हुए, अन्याय के खिलाफ बगावत करने वाले बागी हुए। मैंने विधानसभा में भी क्वेश्चन उठाया
जी अब मैं
और ये कहना चंबल में दस्यु और डाकू बदमाश, ये चंबल के लोगों का अपमान है।
नहीं, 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 किसी का अपमान नहीं है। मैं आपसे फिर बता रहा हूँ, चंबल के लोगों को, ग्वालियर के लोगों को सम्मान पूर्वक जीवन जीने का एक नया माध्यम मिला है इन 18 वर्षों की सरकार के दौरान।
नहीं, ये ये कहना ये कहना ये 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 उपलब्धि किसी की नहीं है।
वही आपसे कह रहा हूँ, वही आपसे कह रहा हूँ रविंद्र जी, रविंद्र जी आप, आप समझिए,
चंबल में अन्याय के खिलाफ बगावत करने वाले बागी हुए हैं।
सर
पहले ये
आप मैं आपको
रविंद्र जी, उन्हें अपनी
शब्द को बदलिए, इसको बदलिए।
जी
बात कंप्लीट करने दीजिए, फिर मैं आपके पास आऊँगी सर, आपसे
आप कंप्लीट करने दो, आप
नहीं, मुझे मेरा
जवाब लूँगी।
अपना जवाब दीजिएगा, निश्चित दीजिएगा रविंद्र जी, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, आप अपना जवाब दीजिए।
निवेदन है कि ये शब्द को बदलिए इसको। मैं विधानसभा की कार्रवाई में भी ये बोल चुका हूँ।
जी जी बिल्कुल निश्चित आपने बोला होगा, मैं किसी चीज से इनकार नहीं कर रहा। मैं तो आपसे ये आग्रह कर रहा हूँ कि चंबल एक्सप्रेस वे और उस पर बनने वाले कॉरिडोर ग्वालियर चंबल में विकास की एक नई इबारत लिखेंगे। रविंद्र जी आपको भी मालूम है वो कहाँ कहाँ से क्या क्या होना है उसमें। आप बताइए, मेडिकल पार्क आज ग्वालियर में बना या नहीं?
मुझे मालूम है, मुझे मालूम है, मैं उठा रहा हूँ बराबर ये चीज।
आप, आप बताइए ना, मेडिकल इक्विपमेंट पार्क ग्वालियर में बना के नहीं बना?
मैं सदन का सदस्य रहा हूँ और अभी कोई ज्यादा दिन नहीं हुए।
टेक्सटाइल पार्क ग्वालियर में बना के नहीं बना? फर्नीचर पार्क ग्वालियर चंबल में बन रहा है या नहीं बन रहा है? आज वहाँ लाखों लोगों को रोजगार देने का काम ग्वालियर चंबल कर रहा है।
मैं ये पूछ रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे,
मैं फिर से आपसे आग्रह कर रहा हूँ रविंद्र जी, आज ग्वालियर में आकर देश भर के लोग वहाँ काम कर रहे हैं। ये ग्वालियर चंबल, ये ग्वालियर चंबल के विकास की पटकथा है। आज ग्वालियर का एयरपोर्ट, वहाँ का एक्सप्रेस, सब देख रहे हैं।
18 सालों में ग्वालियर के जो हमारे पालनपुर के और पामोर की सारी
इसके बावजूद आप नकारात्मक बात कर रहे हैं, तो मैं फिर से
तोमर जी, अगर
फैक्ट्रियां बंद हो गई,
कहता हूँ उसी
आप सुनेंगे नहीं सर
सारी फैक्ट्रियां बंद हो
नकारात्मक
तो कैसे कैसे
गई।
नवीन जी नवीन जी, इस नकारात्मक राजनीति को जनता ने नकारा है।
बात हो पाएगी?
मैं फिर से कह रहा हूं आपसे, सकारात्मक बात करिए, सकारात्मक अपना पक्ष रखिए और सकारात्मक जनता का विकास कीजिए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। हमारे साथ एक और मेहमान इस चर्चा में शामिल हो
हमने नकारात्मक
मैं मैं
गए हैं।
राजनीति नहीं की है।
सकारात्मक आपको जवाब दे रहा हूं, आप मेरे मुझे मौका दीजिए एक मिनट का।
नहीं नहीं, आप जवाब नहीं दे रहे हैं, आप हस्तक्षेप कर रहे हैं, आप किसी को बोलने
मैं सकारात्मक मैं
सर
नहीं दे रहे हैं,
सकारात्मक दे रहा हूं।
अगर आप दोनों ही साथ साथ बोलते रहेंगे तो कुछ हासिल
मैं
आप समझ लीजिए रजा नवीन जी, आप बोलने नहीं दे रहे हैं, ये समझ
नहीं होगा इस चर्चा से। तोमर जी आप बोलने दीजिए उन्हें, मैं आपके पास वापस लौटूंगी सर।
देखिए अपर्णा जी, मैं वही आपसे कह रहा हूं कि ग्वालियर चंबल में अद्भुत विकास के काम हुए।
आपको जो भी ऑब्जेक्शंस हैं जब मैं आऊंगी आपके पास तब रख लीजिएगा आप। जी
जी, ग्वालियर चंबल में विकास के अद्भुत काम हुए और वहां के विकास के लिए हमारी प्रतिबद्धता है, और वही प्रतिबद्धता ये बताती है कि जो बार बार पिछली बार कांग्रेस ने ठग लिया था ग्वालियर चंबल को, और वो ठगी के कारण इस बार पुनः भारतीय जनता पार्टी को सफलता मिली और पिछली बार की तुलना में तीन गुना सीट मिली, क्योंकि ये इसी तरह की नकारात्मक राजनीति करते हैं और नकारात्मक राजनीति नहीं चलती है। आज ग्वालियर चंबल का औद्योगिक विकास भी
अच्छा, जनता जनता अगर मैंडेट दे देती है तो ठगना हो गया।
जी, जनता इस लोकतंत्र में कौन मैंडेट देगा? इस लोकतंत्र में मैंडेट कौन
नहीं, जनता
ठीक है,
देगा?
मैंडेट दे रही, मगर जनता मैंडेट देती तो
कोई नेहरू गांधी
नहीं
ठगना हो गया।
सरकार का मैंडेट नहीं चलता, नेहरू
नहीं
शब्द देखिए क्या
गांधी
नहीं, ठीक है, ठीक
क्या
सरकार का मैंडेट नहीं
है।
कितनी सकारात्मक राजनीति कर रहे हैं।
चलता, कमलनाथ जी की का मैंडेट नहीं। ये सकारात्मकता नहीं, ये नकारात्मकता है कि जनता के मैंडेट को आप गाली देते हैं।
हमारे साथ हमारे साथ एक और मेहमान चर्चा में शामिल हो गए, रुद्र विक्रम सिंह जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं।
जनता मैंडेट नहीं देगी तो लोकतंत्र में मैंडेट।
सर मैं माफी के साथ सर आगे बढ़ रही हूं सर, आप दोनों के साथ, आप दोनों से ही माफी के साथ सर। रुद्र विक्रम सिंह जी, यहां पर चर्चा इस बात को लेकर छिड़ी हुई है कि कैबिनेट का इंतजार कब तक करना होगा। इस बीच कांग्रेस के नेता ये आरोप लगा रहे हैं कि देखिए ग्वालियर चंबल को हर वक्त निराश होना पड़ा है और दूसरा कथनी और करनी में बीजेपी की सरकारों में अंतर रहा है।
देखिए, ग्वालियर चंबल संभाग को बिल्कुल नहीं निराश होना पड़ रहा है। वहाँ से इतने बड़े बड़े नेता आए हैं। नरेंद्र सिंह तोमर ग्वालियर चंबल संभाग से आते हैं, भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़े नेता हैं, बहुत बड़े कद के नेता हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया बहुत बड़े कद के नेता हैं, केंद्रीय मंत्री हैं। दोनों लोग अभी तक केंद्रीय मंत्री थे, अभी उनको विधानसभा का अध्यक्ष बनाया गया है। प्रद्युम्न सिंह तोमर जो ग्वालियर सोलह से आते हैं, वो मंत्री थे, पिछले ऊर्जा मंत्री थे। तो ऐसा नहीं है कि किसी संभाग की, और देखिए भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है ना वो किसी संभाग को अनदेखा करती है, ना किसी जाति विशेष को अनदेखा करती है, ना ही किसी को विशेष वरीयता देती है। ये भी देखिए दोनों बातें हैं। वो ऐसा भी नहीं है कि किसी जाति को विशेष वरीयता दे दें, किसी संभाग को विशेष वरीयता दे दें। एक ऐसी पार्टी है और शायद इसीलिए 2014 से लगातार देश की जनता उन पर भरोसा कर रही है। उसके ऐसे जो नेता हैं, जो शीर्ष नेतृत्व करने वाले लोग हैं, शायद इसीलिए लोग उन पर भरोसा करते हैं कि किसी को विशेष रूप से कोई ऐसा, जैसे एक, एक सरकार होती थी 2014 से पहले जो कहती थी कि देश के संसाधनों पर अल्प अल्पसंख्यकों का विशेष अधिकार है, पहला अधिकार है। तो ये एक सरकार है जो ऐसा कभी नहीं कहती कि, कि किसका विशेष अधिकार है या किसी का पहला अधिकार है। तो सारे संभागों का जो भी जब मंत्रिमंडल का होगा, मंत्रिमंडल मुझे लगता है एक दो दिन में हो जाएगा, तो उसमें कोई बहुत परेशान होने वाली बात नहीं है। इतने दिनों से जब जब भाजपा भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है, बहुत अच्छे से चली, अठारह साल इतने अच्छे से सरकार रही है, उसके बावजूद भी अगर ये चुने गए हैं इतने बड़े मैंडेट के साथ, तो जनता को जो भरोसा है, जनता को, जनता का जो भरोसा, मुझे लगता नहीं कि भारतीय जनता पार्टी कहीं कभी इसको डिच करेगी।
ठीक है नगेले जी, जिस तरह से हम बात कर रहे थे वरीयता की यहाँ पे कि वरिष्ठों को किस तरह से एडजस्ट किया जाएगा, जाहिर तौर पर mohan yadav बहुत यंग हैं अभी और बाकी के अनुभव के मुकाबले उनका अनुभव अभी कम है थोड़ा, तो जहाँ ऐसे नाम हो, जब दिल्ली से लाया गया मध्य प्रदेश, सांसदों ने विधायकी का चुनाव लड़ा, जीते और अपनी सांसदी छोड़ दी, तो ऐसे में किस तरीके से यहाँ पर संतुलन साधना साधा जाएगा, ये भी अपने आप में बड़ा सवाल है। किसको रखा जाए, किसको इग्नोर किया जाए। जाहिर तौर पर दिल्ली का प्लान तो होगा, दिल्ली में जो नेता बैठे हैं उनका पास प्लान तो होगा, लेकिन प्लान को इंप्लीमेंट तो भोपाल में करना होगा।
देखिए, इसमें अपर्णा जी सबसे बड़ी भूमिका रहेगी संगठन की, संगठन की और संघ के लोगों की। वो किस तरह से चीज़ों को ले रहे हैं और किस तरह से निर्णय करने के लिए वो मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन सिंह को फ्री हैंड देते हैं, उस पर निर्भर करता है। लेकिन ये मैं कहना चाहता हूँ कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन सिंह जी को ऐसा कहा जा, जा रहा है और सच्चाई भी है कि ये सत्ता का ताज तो है, लेकिन सबसे ज़्यादा चुनौतियों से भरा भी ताज है। आप देखिए कि चार चार लोग, माननीय शिवराज जी भी यहीं हैं, विधानसभा के चुनाव जीत चुके वो, तो अब इनको कैसे आप किस रूप में कहाँ एडजस्ट करेंगे, क्योंकि आपके पास पद है नहीं। अब वो कोई गृह मंत्री तो बनेगा नहीं उनके अंदर, आ, उनके अधीन, या दूसरे पद तो लेंगे नहीं, डिप्टी सीएम दो बन चुके हैं, और हालांकि वो तो कितने ही बना सकते, कोई संवैधानिक मजबूरी नहीं है डिप्टी सीएम की, क्योंकि वो उनका आंतरिक मामला है, संविधान में डिप्टी सीएम का पद का उल्लेख नहीं है।
हम्म, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है जी।
अब जहां तक मैं एक और चीज़ कहना चाहता हूँ, मैं और कहना चाहता हूँ, बहुत मुद्दे की बात है कि माननीय mohan yadav के समक्ष बहुत चुनौतियां हैं। सबसे पहली चुनौती है मध्य प्रदेश में लगभग चार लाख करोड़ का कर्ज है, उससे कैसे उभरेंगे। मध्य प्रदेश का जो प्रशासनिक अमला है वो नए सिरे से कैसे काम करेगा, नए मुख्य सचिव कौन होंगे, प्रमुख सचिव कौन होंगे। आपको दो हज़ार चौबीस में जो उनतीस लोकसभा सीटें हैं, जिसमें कि अभी भारतीय जनता पार्टी के पास अट्ठाईस हैं, उनको कैसे रिटेन करेंगे, उनके समक्ष एक अच्छा दूसरा
शिवराज सिंह चौहान तो जुट गए हैं ना 28 को 29 करने के लिए। नगेले जी, सुधीर जी, सवाल तो यहाँ पर यह भी है कि आ, क्योंकि 24 का रण सामने है, इसीलिए चुनौतियों पर इतनी बात हो रही है, क्योंकि जो आए दिल्ली से मध्य प्रदेश, क्या उन्हें इनाम देने का ये वक्त है?
मैं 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 आप, आप
इनाम देंगे तो कहां देंगे, कैसे देंगे, किस स्तर पर देंगे? 24 के चुनाव का इंतजार किया जाएगा, उसके बाद एडजस्ट करेंगे। सवाल घूमकर ये उसी एडजस्टमेंट पर आ रहा है, किस तरह से अंडरस्टैंडिंग बनाई जाएगी?
mohan yadav के समक्ष बहुत चुनौतियां हैं। सबसे पहली चुनौती है मध्य प्रदेश में लगभग चार लाख करोड़ का कर्ज है, उससे कैसे उभरेंगे। मध्य प्रदेश का जो प्रशासनिक अमला है वो नए सिरे
सुधीर जी,
जी।
सर, आप सवाल सुन पाए मेरा?
आपकी जी जी आवाज आपकी आ रही, सवाल दोहराएंगे आप अपना?
जी जी सर, जी सर, पिछली बार शिवराज सिंह चौहान थे, साथ में नरोत्तम मिश्रा थे, साथ में विश्वास सारंग थे। इस बार mohan yadav के साथ जो हैं वो उनसे ज्यादा अनुभव रखते हैं। सीएम की कुर्सी पर mohan yadav होंगे, लेकिन बात फिर वही घूम फिर के अंडरस्टैंडिंग पर हो रही है। किस तरह से अंडरस्टैंडिंग बनाई जाएगी?
देखिए, ये जरूर सवाल वाली बात है, लेकिन ये मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी चुनौती इसमें रहने वाली है, क्योंकि जैसा हमने अभी पहले भी कहा कि ये बीजेपी का स्टाइल है। इससे पहले कई राज्यों में बीजेपी इस तरह का प्रयोग कर चुकी है। और गुजरात में आपने देखा होगा इस तरह का प्रयोग हुआ था, यूपी में इस तरह का प्रयोग हो चुका है। तो ऐसे में बीजेपी की जो खासियत है उसमें कहा जाता है कि उसमें सत्ता और संगठन मिलजुल कर जो है वो प्रशासनिक व्यवस्था को या वो सरकार को संभालते हैं। तो ऐसे में वहां पर जूनियर या सीनियर का जो चीज होती है वो भावना व्यक्तिगत न होकर संगठन के लेवल पर जब अगर होगी तब जाके दिक्कत हो सकती है। लेकिन फिलहाल ऐसी कोई दिक्कत नजर नहीं आती, क्योंकि वहां पर शीर्ष नेतृत्व जो तय करता है तो कहा भी जाता है कि अनुशासन की जो बात होती है उस अनुशासन को लेकर शीर्ष नेतृत्व जो तय कर देता है उसी रास्ते पर पूरी पार्टी, आप कहें कि पूरा संगठन चलता है।
जी
तो इसका भी कुछ न कुछ रास्ता इन्होंने निकाला होगा। ये बात तभी उन्होंने तय कर ली होगी जब इन दिग्गजों को, केंद्रीय मंत्री को और सांसदों को मिला के जब सात।
बिल्कुल, तो कह सकते हैं कि इस प्लान को इंप्लीमेंट करने से पहले mohan yadav को सीएम बनाया जाएगा, उससे पहले ही किस तरह से आगे काम होगा इसको लेकर भी स्ट्रैटेजी तैयार होगी। ये बीजेपी का वर्किंग स्टाइल है जैसा कि आपने कहा। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। सभी इंतजार कर रहे हैं कि CM mohan yadav की कैबिनेट का जो ऐलान है कब होगा, कितने चेहरे होंगे, कितनी बड़ी ये कैबिनेट होगी, 24 के रण के मद्देनजर किस तरह से यहां पर बैलेंस बनाया जाएगा, क्या फॉर्मूला आजमाया जाएगा। हर जानकारी हर तस्वीर के लिए आपको बने रहना है news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। फिलहाल इस Mahadebate में मेरे साथ इतना ही, जुड़े रहिए।
मैं।